सभी को नमस्कार जैहिन सुप्रभात गुड मॉर्निंग तो नंबर सिस्टम की कहानी को लेकर हम लोग फिर से आगे बढ़ते हैं और नंबर सिस्टम मैंने आप से बताया कि एक ऐसा टॉपिक जो कहने में मतलब की एक्जाम के पॉइंट आप व्यू से अगर देखा जाए तो जिसका कोई टाइप वाज अगर बनाया जाए तो लिमिट नहीं होती कि कि कितने भी टाइप्स के आप चीज़ों को पढ़ते जाए लेकिन थोड़ा सा भी अगर क्वेश्चन उल्जाया हुआ आ जाए तो हम दिक्कत में हो सकते हैं क्योंकि हमें पैटर्न नहीं समझ में आ क्वेश्चन आ जाता है कई बार यही क्वेश्चन ऐसे हो जाता है 2116 के सभी अभाज गुणनखंड या आपसे पूछ ले 2160 के ऐसे गुणनखंड ग्याद करो जो 30 से डिवाइड हो 2160 के ऐसे गुणनखंड जो 4 से डिवाइड हो अब बताईए अगर आपने इसके फैक्टर करके और फिर इसके बाद इसके गुणनखंड निकालना इस्टार्ट किये तो दिक्कत में आ सकते हैं और डारेक्ट क्वेश्चन आपसे ऐसे ही पूछा जाएगा जैसे कि मैंने कहां 200 की गुणनखंड या 200 की सभी भाज गुण आपके पास जो भी number system का content है अभी उस पर ना जाकर आप class पर focus करें और जितनी class होती है उन सभी के notes बनाएं और फिर इसके बाद आप previous year paper उठाएं उसमें से आप देखेंगे कि मैं इतना तो कह सकता हूं कि number system जिस दिन मैं ये बोलने की complete है 85% question आप number system के solve करने के काबिल हों factor का दूसरा question आ गया, unit digit का तीसरा आ गया, remainder theorem का चोथा आ गया, simplification का पांचमा आ गया आपका मतलब इस तरह से question होते हैं उस समय आपका concept नहीं बन पाता आप रटना start करते हैं सबसे बड़ी कमी और number system के अगर मैं बात करूं तो आपके constable, MP constable, MP jail और आपका जो NTPC का exam है य बहुत important role play करता है, अगर आपने math के जितने भी arithmetic हैं, जितने भी advanced के topic हैं कर लिए, number system को आप छोड़ कर जाते हैं तो आपके in exams में हालत बिगड़ने वाली है, ध्यान रखिएगा, तो इसलिए number system को बहुत हलके में मतले, या number system से बहुत ज़्यादा डरे ना, अगर आपको आप तक ये class, आप तक अगर मेरा content पहुच रहा है, तो आपको math से डरने की जरूरत नहीं है, ठीक है, तो मैं start करता हूँ, आज का जो हमारा topic होगा, number system की ये दूसरी class होगी, पहली class में हम लोगोंने basic discussion किया था, ठीक है, तो मैंने आप से क्या बताया कि books में जो आपके question ह होते हैं, एक question होगा आपका unit digit का, एक question होगा आपका factor का, एक question होगा आपका face value या place value का, एक question होगा आप division theorem का, उस समय आप क्या है, confused होंगे, आपके पास किसी भी book में एक type while notes बना कर नहीं होगा, तो कोशिस ये करना कि बिना किसी book को touch किये हुए, आप मेरे notes या मेरा content आप तक पहुझ रहा है, उसका proper notes बना कर और फिर number system की practice करें, यह आपके लिए ज्यादा helpful होगा, topic आज हम लोग लेकर चल रहे हैं, factor और multiple, factor, ठीक है, यानि कि अगर मैं बात करूं, तो factor और multiples की बात करें, तो गुणक और गुणंखंड होता है, इसकी बात करें, तो इसे बोलते हैं क्या गुणक और इसको बोलते हैं गुणंखंड, हिंदी वाले लिख लें, गुणंखंड, सबसे पहली बात तो यही नहीं समझ में आता कि यह factor क्या होता है, और यह multiple क्या होता है, तयारी करते हुए हम चले जाते हैं, exam में बैठ जाते हैं, question बस इतना सा पूँछ लेता है, कि दोसों के ऐसे factor ग्याद करें, ऐसे गुणंखंड ग्याद करें, जो चाल से पूर्टा भी भाजित हों, तो factor का मतलब क्या होता है, या आपके multiple का मतलब क्या होता है, बात यह समझना है, अगर मैंने आपसे एक example के तोर पर बात किया कि 6 के 6 के factor, यानि कि गुणंखंड और 6 के गुणंखंड बस दोनों बाते मैंने लिख दिया, 6 के गुणंखंड और 6 के गुणंख ग्याद करें, यानि कि factor और multiple में आपको सबसे पहले तो यह difference समझना है, कि multiple आपके जो भी होंगे, यानि कि अगर मैं बात करूँ, 6, 12, 6, 13, 6, 24, 24, ऐसे करते हुए, infinite तक जा सकते हैं, यानि कि यह समझ में आया कि 6 के पहाड़े में जितने numbers आते होंगे, वो सभी के सभी 6 के multiple हैं, 6 के सभी के सभी multiple हैं, यानि कि 6 के गुणख है, और 6 के factor के अगर मैं बात करूँ, तो 1, 2, 3, और 6 तो आपको यह फर्क समझ में आया कि factor और multiple में क्या फर्क होता है, ठीक है, वह सभी संख्याएं जो 6 को पूर्णता होंगे, या 6 के गुणखन होंगे, वह सभी संख्याएं जो 6 से पूर्णता होती हों, को और से में फर्क समझेगा, वह सभी संख्याएं जो 6 से पूर्णता विभाजित करती हों, होती हों और 6 को पूर्णता विभाजित करती हों, और 6 को पूर्णता विभाजित और 6 से पूर्णता विभाजित, यानि कि यह इन्फाइनाइट तब होता है और इनकी एक सीमा होती है, एक लिमिटेड होते हैं, ठीक है? अब आपसे मैं बात करूँ, कि सीधा आपसे जो question पूछा जाता है, यह तो हो गया आपके 6 के गुणत, 6 के आपके जो multiple हुए, आपसे question पूछा जाएगा, 100 के factor, या आपसे पूछा जाएगा, 200 के सभी factor ग्याद करें, यानि कि सभी गुणनखंड ग्याद करें, 200 के सभी गुणनखंड ग्याद करें, अगर आपसे question बस इतना सा पूछ ले, 200 के सभी गुणनखंड ग्याद करें, तब आप आसकनी से बता सकते हैं, जैसे कि मैंने अगर यह कहा कि 100 के, अब गुलेंगे, एक, दो, चार, पांच, दस, बीस, पच्चेस, पचास और सो, यह आप बोल सकते हैं कि यह सभी के सभी क्या है, सौ के factor है, यानि कि जो संख्याएं, सौ को पूर्टा विभाजित कर सकते हैं, वो यही है, यानि कि यह 6 के factor हुए, दोसों के सभी गुलनखंड आप लोग खुद से कोसिस करें, 1, 2, 4, 5, 8, 10, 10 के बाद, अब आप वापस लोटना होगा, 10 के बाद देखना है कि 10 से डिवाइड होने वाली कौन सी संख्या आगे है, 12 हो सकता है क्या, 14 हो सकता है क्या, 15 हो सकता है क्या, ऐसा आपको खुद से ट्राइ करना है और दोसों के जितने गुणन घंडे आप यहां पर लिखें फिर इसके बाद मैं एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग बात बताने जा रहा हूं जो आपसे कभी भी कुश्चन ऐसा पूछे कि कितनी भी बड़ी संख्या आपसे पूछ ले मैंने एक एक्जामपल के आपके एक दो चार के बाद 5, 5 के बाद 8, 8 के बाद 10, 10 के बाद आपका होगा 20, फिर इसके बाद, 40, 50, 25, 20 के बाद है यहा पर हूगा आपका, 25, 40, 50, 100, वर 200 एक दू तीन चार पांच छे साथ आट रोग दस व्यारा फारा ठीक है तो यही है कुल आपके जितने भी फेक्टर होंगे एक दू तीन चार पांच आठ दस बीस पच्चिस चारीस पचास और सौ डोसो यह दोसो के अब आपको यह समझना है कि आपने दोसो के तो बता दिये सो के भी बता दिये अगर आपसे कोई भी क्वेस्चन ऐसे पूछ ले 512 या कोई भी ऐसी बड़ी संख्या या इस तरह से लिख दे 512 5120 अब आपसे क्वेस्चन पूछे कि इसके फेक्टर ग्याद करें तब तो आप वेवोस हो जाओगी यह करते करते यानि कि इस मैथड से तो नहीं पूछ रहा होगा एक्वेस्चन आपसे पूछा है जैसे कि मैंने कहा 5122 या 2160 अगर यह दोनों क्वेस्चन आपके सामने हैं और आपसे पूछ ले कि इनके फेक्टर ग्याद करें तो खेर यह मैथड तो आपसे उमीद नहीं की जाएगे कि यह इस मैथड को लग नारे रखते हैं इसको भी मैं मिटाओंगा नहीं किवल 200 के आप अपने सामदे रखिए और यहीं से हम लोग एक कॉंसेप्ट को लेकर चलते हैं यहीं से हमारा एक कॉंसेप्ट निकलेगा जो कि आपके बड़े से बड़े क्वेस्चन पर हेल्प करेगा उसको सॉल्व करने में इसको मैं अभी ऐसे ही रहने देता हूँ ठीक है आपसे क्वेस्चन यह पूछा कि 2160 के सभी गुनन खड़ी ग्याइक करूँगा बस इतना सब कुछे में अब आप क्या करेंगे क्या इसे लिखेंगे एक दो आठ इक नौ तीन चार पांच फिछे से भी होगा बतलब ऐसे चेक करके तो आप पॉसिबल ही नहीं है कि एक्जेक्ट एंसर दे पाई या दे भी सकते हैं तो आपका हो सकता है एक क्वेस्चन को करने में ही पांच से थन पैसों को सकते है तो आपो अलगे हैसर होता है दो बुटब है और 25 बुढे चार यह हो सकता है मैंने कहा आपको प्राइम सैक्टराईजेस дов करना है अगर मैं बात करूं तो आपका ये तरीका होता है कि दोशों को आप ऐसे करें और उसके जितने भी अलग-अलग factor है, उनको आप निकाल लें, पहला तो 2 से 100, ये करना नहीं है, ये मैं आपको और अच्छा सिखाऊंगा, लेकिन अभी फिलहाल समझने के लिए हम लोग इसको, ठीक है, तो कहीं न कहीं आपको एक बात समझ में आई, कि 2 कितनी बार है, यहाँ पर 3 बार, 5 कितनी बार है, 2 बार, अगर मैं देखूं, तो ये 5, 25 है, इसको मैं बोल सकता हूं, 5 का स्क्वेर, इंटू, 2 का स्क्वेर, और इसी के साथ हांगे लगा है, 2, यानि कि मैं इस 2 को ब भुल सकता हूं, 2 की पावर 3, यानि कि 5 की पावर 2, ये मैंने 100 को लिख दिया, ये सभी के सभी क्या हो गए, प्राइम फैक्टर हो गए, यानि कि इसको हम फर्दर, यानि कि 2 इन्टू 2 इन्टू 2 इन्टू 5 इन्टू 5 को मैं फर्दर डिवाइड नहीं कर सकता, अब बात इनके factor कितने होंगे तो आपको ध्यान रखना है कितना भी बड़ा question आजाए एक बात याद रखना कितना भी बड़ा number आपको दिया हो उसके अगर आप इस तरह से prime factorization method कर लेते हैं कि उसको further divide करने की कोई जरूरत ना हो तो आपका answer यही होगा इसकी power में एक जोड़ देना और इसकी भी power में एक जोड़ कर दोनों का multiply कर देना चार गुणे तीन आपका बारा उत्तर होगा किसी भी number की मैं बात कर रहा हूँ 4 गुणे 3 आप count कर लो 12 ही आपका उत्तर होगा यानि कि एक step अगर आप notes बनाना चाहें तो यह 200 तो भी बहुत छोटा है इसको मैंने practically निकाल लिया और फिर आपके सामने मैंने बताया कि इनके prime factor निकाल लो जिनको आगे हम और जादा नह आई है उसमें एक प्लस करके और जितने भी है prime factor उनकी power में plus one करके सभी को into कर देना अब मैं इस question को आपके सामने उसी method से बनाने की कोशिस करता हूँ हाँ ये भी पूछा जा सकता है ऐसा बताईए ऐसा question जो चार से पूणता है अब देखिए इसी question को एक और pattern माल दीजे अगर आपसे ये पूछे कि 200 के ऐसे factor बताईए 200 के ऐसे सभी कुननखंड बताईए जो 4 से पूणता है विभाजित हों अगला question मैं इसी 200 पर पूछ रह factor से होंगे या multiple से होंगे आप आसानी से answer कर बाएंगे मैंने कहा कि ऐसे सभी 200 के factor ग्याद करें या गुणनखंड ग्याद करें जो 4 से विभाजित हैं आप count करिए पहले तो आप practically एक दो तीन चार पांच छे उत्तर हैं आप बोलेंगे इसका answer तो 6 होगा अब अगर 6 answer है मुझे 6 ही निकालना है और इस method से निकालना है प्राइम factor method से निकालना है तो मैंने कहा अगर मुझे 4 का factor चाहिए तो मैं 4 को सबसे पहले बाहर रखूँगा 2 की power 2 तो उसके अंदर होगा ही लेकिन जैसे ही मैंने 2 की power 2 को बाहर निकाला तो 2 की power 1 बचा और इन्टू 5 की power ठीक है अब आपका answer क्या होगा यानि की power अब आपके प्राइम factor इससे कोई मतलब नहीं आपको ये बताना है कि 2 की power 2 यानि की 4 factor होने का मतलब है कि 4 तो उसमें होगा ही होगा मैंने उसको बाहर निकाल दिया अब इसकी power 1 1 ब्लस 1 यानिकी 2 इन्टू 2 ब्लस 1 सब्सक्राइब का उत्तर होगा अगला क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है आपसे कि सभी के सभी विसम अब देखिए यहां पर एक बात यह समझना है अभी एक और पूछ सकता है कि सम संख्या और विसम संख्या पर देखिए कर यह कॉस्चन तो चुटकियों में होते हैं अभी मैं बस आपको concept समझा रहा हूं कि क्या-क्या पूछा जा सकता है यह पूछा अगर सम की बात होगी तो उसमें 2 होना कंपल सरी है अगर 2 मैंने बाहर लिया तो यहां पर 2 की पावर 2 होनी चाहिए और आप करेंगे 2 प्लस 1 यानि कि 3 इंटू 3 त्री त्री जा 9 होगा आप देखिए जितने भी इस factor होंगी उनमें से सम कितने होंगे 9 होंगे कौन-कौन से है एक तो 2 हो गया दूसरा एक तीसरा चौथा पाचमा छटमा साथमा आठमा एक कौनसर है चाहिए आपका जो यह कौनसेप्ट है यूनिवर्सल है चाहे तो आपसे सम पूछे चाहे तो आपसे टोटल पूछे चाहे तो आपसे कुछ भी गोश्चन पूछे फिर मैंने कहा अगर बिसम पूछ लेता है तो तो की पावर का वहां पर रहने का कोई मतलब ही नहीं होता यानि कि 5 की पावर 2 ही एंसर होगा अगर 5 की पावर 2 है इसकी पावर 2 तो इसका मतलब की इसमें 1 कर देंगे तो पहला दूसरा और आपका तीसरा तीन ऐसे फेक्टर है जो की बिसम हैं और क्या पूछ सकता है सवाल उसको भी देखते हैं चलिए तो यह तो हो गया आपने 200 से concept बनाया क्या समझ मैं आया कि अगर आप से पूछे कि 200 के सभी गुणन खंड गयात करो तो मैंने कहा 200 को सबसे पहले मैं प्राइम फेक्टराइजेशन मेथड करूंगा उस से बताऊंगा कि उसको और हम फर्दर नहीं तोड़ सकते जो भी उसकी पावर होगी उसमें प्लस वन करके सभी को मैंटिप्लाई कर देंगे और जितना नंबर आएगा वही सवाल का उत्तर होगा अब मैंने कहा इस क्वेस्चन में जर्द करके देखो इस कोस्चन में हम लोग उसी मैथट को एपलाई करके देखें क्या हो सकता है आंसर कर दो कुछ इस तरह से अगर देखा जाये तो 216 216 के बारे में कुछ पता है 266 चक का 216 याद आया यानि कि अगर मैं वोलू तो ये तो 6 का क्यूब लिखा है ये तो 6 का क्यूब लिखा है 6 के बारे में अभी 6 के further divide हो सकते है 2 into 3 यानि कि मैं बुलू 2 की पावर 3 यानि 3 की पावर 3 लिखा है मैंने का ये क्या है ये तो 5 into 2 है 2 into 5 मैंने का अगर 2 यहाँ पर हो जाएगा तो ये 2 की पावर 4 हो जाएगा और ये 5 हो जाएगा यही तो इसके factor होगे 5 factor ठीक है अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा है 2 की पावर 4 into 3 तो आप ऐसे भी कर सकते हैं अगर लिख 10 है कि एक्जाम में आपके पास परियाप्ट टाइम होता है MP की अगर अग्जाम आप दे रहे हैं तो वहाँ पर टाइम का कोई इसू नहीं होता कि दस्तों सी कि पांग सो चालेश कि पांग सो चालेश यही है यानिकि आप देखें 2 की पावर 4 3 की पावर 3 & 5 यही तो मैंने लिखा है तो यह समना करना पड़े हम आसानी से चीजों को इस तरह से बना सकते हैं जिसको अगर नहीं समझ में आता है यह नहीं पुला जाएगा कौन-कौन है 2000 ऑप्सम में कुछ भी ऐसा होगा सभी गुणनखंड की कुल संख्या ग्याद करें ठीक है आपसे यह नहीं पुछेगा कि सभी के सभी ऑप्सम में लिखना है कुल संख्या ग्याद करना है तो मैंने कहा यह 10 को अलग करता हूं 216 216 के बारे में मुझे पता है 6 का क्यूब अरे 6 को अभी मैं 2 into 3 में कर सकता हूं 2 की power 3 into 3 की power 3 आपको पता है जब power same होती है तो दोनों का क्या कर दिया जाता है multiply कर दिया जाता है power को constant रखा जाता है a की power m into b की power m यह आपने पढ़ा होगा class 8 में ठीक है फिर इसके बाद मैं ने कहा यह 5 तो अपनी जगह है और 2 अपनी जगह है 2 तो इसका भाई है 2 की power 4 बनेगा 3 का कोई और भाई नहीं तो यह 3 की power 3 और इंटू 5 अब आपके सामदी यह factor बचे 2 की power 4 3 की power 3 इंटू 5 4 प्लस 1 इंटू 3 प्लस 1 इंटू 1 प्लस 1 यानि कि 5 गुणे 4 गुणे तो 5 अपको 20 दूनी 40 इस सवाल का तर होगा कैसे भी आप चाहो तो किसी भी बुक में यह question आपको मिल जाए इसका answer 40 होगा यानि कि 2160 के जितने भी गुणन खंड होंगे वो उनकी संख्या कितनी होगी तो आपका answer होगा 40 चलिए इसी में देखते हैं और क्या पूछ सकता है इसी question को पहले एक बार और समझते हैं कि क्या आप से पूछ सकता है ठीक है अभी तो हमने क्या निकाला total उसके कितने गुणन खंड बनेंगे फिर अगला question जो आप से पूछेगा उसमें यह होगा कि कितने उसके ऐसे गु पावर 4 तो इसके प्राइम फेक्टर हो गए 3 की पावर 3 इंटू 5 आपको पता है समसंख्या निकालने का मतलब यह है कि आपको 2 उसके बाहर रख देना है answer क्या होगा 2 की पावर 3 इंटू 3 की पावर 3 इंटू 5 ठीक है यानि कि 2 की पावर 4 अगर है तो यह सभी में multiply हो रहा होगा एक 2 को मैंने बाहर निकाला यानि कि एसे कितने 5 हैं जिनके साथ 2 होगा वो जवाब आपको मिल दाएगा ठीक है दिख रहा है यहां पर अब आपके सामने इसके फेक्टर निकालने हैं तो 4 इंटू 4 इंटू 2 चार्चा को 16 दूनी 32 32 इस सवाल का उत्तर होगा और निकाल कर देखना है तो मैंने आगर विसम फेक्टर की बात करना है तो किसी के साथ कोई भी 2 की पावर नहीं होगी यानि कि 4 इंटू 2 8 इस सवाल का उत्तर होगा तो यह हो गया आपका question जो आपको समझने की जरूरत है कि फेक्टर डारेक्ट आपसे question पूछता है कि किसी भ चार से पूरता विवाजित होंगे मैंने का अगर चार से पूरता विवाजित की बात कर रहे है यानि कि 2 की पावर 2 को में बाहर रख लेता हूं तो यहां पर बचेगा 2 की पावर 2 इंटू 3 की पावर 3 इंटू 5 यानि कि 3 इंटू 4 इंटू 2 4 इंटू 24 ऐसे फेक्टर तो सबसे पहले हमें 5 और फिर इसके बाद, 123 मैंने बाहर निकाल दिया है यानिकि 3 की बारा ऐसे फैक्टर होंगे जो 30 के multiple होंगे यानि कि 30 के multiple होंगे 30 के क्या होंगे गुणक होंगे तो बात समझ में आई कि 4 के ऐसे कितने multiple होंगे जो कि इसके factor होंगे 2 के कितने होंगे 30 के कितने होंगे 20 के कितने होंगे कुछ भी question आप से पूँच सकता है आपको इस बात को ध्यान रखना है ये छोटा सा एक factor से related जो भी question है अब हम इसके और भी question को लेकर practice करते हैं number of even factor, number of odd factor आपने देखा total number of factor, number of even factor, number of odd factor और हमने क्या समझने की कोशिस किया कि number of factor that divided by the particular number ऐसे factor जो किसी एक number से बिभाजित होने चाहिए इस concept को बहुत अच्छे से समझ लो और फिर इसके बाद आप किसी भी book में जाकर देखो कि factor से related जितने भी question पूछे गए हूँ आप उनको 20 second के अंदर अगर answer ना कर पाओ तो फिर मेरी next class देखने का कोई मतलब नहीं है अगर लगे कि हाँ कुछ चीज़ें आप सीख रहे हैं तो अगली class में आप सभी का सोगत है ठीक है मैं और अच्छे question लेके तब तक आप इसको note करें अगला question है दस अजार पांच सो के कितने factor होंगे अब बताइए आपने 200 का तो सीख लिया 100 का सीख लिया लेकिन अगर दस अजार पांच सो के पूछ लिया तो एक अगर आपको ये concept नहीं मालूम तो एक ही option बज़ता है ABCD को छोड़ कर कि question ही छोड़ दिया जाए अगर नंबर सिस्टम टफ नहीं होता है मैं आपको एक बाइब कर देता हूं नंबर सिस्टम टफ नहीं होता है नंबर सिस्टम के सभी टाइप को कोई teacher cover करवा नहीं पाता है इसलिए वो थोड़ा सा टफ लगता है clear दिखने राक्याइए एक मिनट चलिए मैंने कहाँ 10,500 अब 10,500 के किसी को अगर factor नहीं मालन तो आप इस method से prime factor निकाल सकते हैं जिसको यह वाली method समझ में आ जाए तो मैंने कहाँ यहां पर 105 बुड़े 100 लिखा है यही तो लिखा है 105 को मुझे पता है कि किस बुड़े 5 लिखा है ठीक है 105 के बारे में मुझे यह पता है कि 21 स्वारी 15 सत्य 105 यानि कि 15 गुणे 7 लिखा है और 100 के बारे में मुझे पता है कि 25 गुणे 4 लिखा है 15 सत्य 105 हाँ 21 भी लिख सकते हैं साथ पे 21 वही बात है क्लियर देखने रहा मुझे ऐसा लग रहा है ठीक है तो अब आप देखिए यहां पर मैंने क्या किया कि 5 का स्क्वेर इंटू का स्क्वेर और यहां पर 7 अप में आप में यही तो है 105 मैंने का एक 105 को अगे डिवाइए दिवाइड किया 15 इंटू 7 इसको मैंने क्या 25 इंटू 5 स्क्वेर यह तो हो गए यहां पर मैं इसको लिख सकता हूं 3 इंटू 5 इंटू 7 3 इंटू 5 याणी कि यहांसे अगर मैं करों दिसको men monsieur स्कास्वावर 3 यानि कि यहां से अगर मैं करूं तो इसको मैं बोच सकता हूं 5 की पावर 3, 7 और 3 यहां पर नहीं है, यानि कि 5 की पावर, अब आपका एंसर क्या होगा, 2 की पावर 2 into 3 की पावर 1 into 5 की पावर 3 into 7, ठीक है, यह आपके सामने इसके प्राइम फेक्टर होंगे, 2 की पावर 2, 3 की पावर 1, 5 की पावर 3 into 7, आप चाहिए तो इस मैंठट से भी निकालें, तो आपको शुरुआत में 2, 2 मिलेंगे, फिर 1, 3 मिलेगा, फिर 3, 5 मिलेंगे, फिर 1, 7 मिलेगा, उसको आपको इस तरह से लिख सकते हैं, अब आपसे पूछा है, टोटल फेक्टर, मैंने का इस का एंसर होगा, ठीक है, यहाँ पर कोई दिक्कत आ रही हो, वीडियो को आप रिपीट करके कम से कम एक से दो बार देखने की कोशिस करें, तब आपका कॉंसेप्ट और अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है, अगर किसी क्वेस्चन के, माल लीजे आपसे यह पूछ दिए, तो 48 होगे, कि टोटल इसके कितने फैक्टर बनेंगे, टोटल फैक्टर, यानि कि 10,500 के जो टोटल फैक्टर होगे, वो कितने होगे, 48, आपसे क्वेस्चन अगर पूछ लेता है, कि कितने ऐसे फैक्टर होगे, जो कि एक विसम संख्या होगे, यानि कि और नमबर होगे, और न सवाल का उतर होगा अगर इवन की बात किया जाए तो इवन फेक्टर बनने के लिए मुझे पता है कि टू इक बाहर होगा यानी कि तू आपको बाहर रगना होगा ओर तू की पावर वहां इंटु थी की पावर वान इंटु 5 की पावर 3 इंटु 7 की पावर वान यानिकि 2 इंटू 2 into 4 into 4 दू 4 दू 4 दू 8 दू 16 दू 32 अगर यहां पर है 16 यहां पर है अप दोनों को टार्ड कर देखे यानिकि कुछ sum होंगे कुछ v sum होंगे लेकिन आप concept से चीजों को निकाल रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि v sum इतने होंगे और sum इतने होंगे इसके फैक्टर होगे जो की 5 का multiple हो यानि की 5 की गुणा हो तो मैंने खाँ 5 को बाहर रख दो इसके बाद 2 को एजिटीच रखो तो यह आपका तरीका है तो यह आपका तरीका है तीन दूनी चाहिए अधिन ज़िए दूनी 12 तो आपको concept समझ में आया होगा मैं ऐसे उम्मीद करता हूँ कि ये जो आपके sum बे sum किसी भी संख्या का multiple आपसे ये भी पूछ सकता है 30 के कितने ऐसे multiple होगे तो 5 को रखना है, 1-3 को रखना है 1-2 को रखना है, बाहर रखना इसके बाद जो भी आपके answer होगा, सभी के सभी 30 के multiple के factor होगे अगला लिखिए question 360 के 360 के सभी बिशम गुणन खंडों की संख्या ग्याद करें 360 के कितने बिशम गुणन खंडों के उनकी संख्या ग्याद करें 360 360 का आप निकाल भी सकते हैं एक practically यानि कि आप जो general method जो आपने अब तक या ऐसे ही निकाल सकते हैं जैसे कि अगर बोला जाए एक 2, 3, 4, 5, 6, 7 नहीं होगा 10 अब इसी के बाद आप उल्टा चलना शुरू करतेंगे 10 के बाद 12, 12, 13, 16 12 के बाद आपका answer क्या होगा 18, 36 पर इसके बाद इसका answer और क्या होगा यहां पर अभी 9 भी होगा और आगे क्या होगा 5 35, 35, 35, 25 भी होगा 6 से अगर divide किया जाए तो 60 भी होगा 9 से अगर divide किया जाए तो 40 भी होगा ऐसे करते हुए आप इसको 120 होगा 2 से अगर divide किया जाए फिर इसके बाद 360 यानि कि अगर कोई छूट रहा हो तो आप एक बार लिख कर देख लें हो सकता है कोई छूट गया हो आप एक बार चेक कर ले इनको चेक कर रहा है तो इसको लिख लिख लिए लेकिन आपको करना क्या है अब मैं समझा रहा हूँ आपकर देखिए इसमें क्या है confidence मैं खुद नहीं हूँ कि कितने इसके answer होगी ठीक है क्योंकि इसमें 2-3 बार मुझे cross check करना होगा कि हो सकता है कोई गलत हो या हो सकता है कोई छूट गया हो मैं जल्दी-जल्दी में 360 के तो आपने बना लिया लेकिन अगर यही एक बड़ी संख्या हो मैंने अगर इसको 3600 कर दिया हो तब तो आप नहीं निकाल पाते है फिर इसके बाद अगर बात करूं इसके एकर बात करों तो यहां पर आपका 3 का स्क्वाइल लिख़ा है है तूलगर सुआंछ 5 होँगे है तो की पावर ठीकी पावरड में को अगर आप सबस्याद को अगर आप से मुचheus है मैंने कहां तोटल अगर पूछा रहा है तो टोटल करने का क्या होता 3 प्लस 1 4 इंटू 2 प्लस 1 3 इंटू 1 प्लस 2 चारते ही बारा दोनी 24 24 इस सवाल का उत्तर होता यहां पर देख लेते कितने हैं कि अभी बहुत सारे ऐसे हैं जिन पर हमने ध्यान ही नहीं दिया कि और भी होंगे आपको यही चीजे समझना है अगर आपको यह तरीका है आपके रियल में जो एंसर होगा वो 24 है आप एक बार जितने भी फैक्टर है उनको ढूड़कर यानि कि आप प्रॉपर तरीके से लिखें तो 24 निकल कराएंगे यहाँ पर मैं लिखा 4 चाटता है बारा दूनी 24 अगर आपसे पूछा है बिसम तो बिसम की बात करें तो टूका होने का कोई मतलब नहीं है 3 इंटू 2 यानि कि 6 इस सवाल का उत्तर होगा अगर सम की बात किया जाता तो मैं दिखता 2 को बाहर रखता फिर इसके बाद 2 का स्क इंटू 5 यानि कि 3 इंटू 3 इंटू 2 हिंद्रकाइं 9 नौदूनी 18 18 इसके सम फैक्टर होंगे और 6 के 20 होंगे टूटल 24 होंगे ठीक है तो मुझे इस पर भरोसा है लेकिन मैं अगर इस तरह से लिख रहा हूं तो आप देखिए बहुत सारे छूटे हुए हैं वो इसलिए हैं ऐसा नहीं कि निकाल नहीं सकता लेकिन रेंडम आपके दिमार्ग में सारे प्रेक्टर एक साथ नहीं आ सकते आपको उस पर थोड़ा सा सोचना पड़ेगा इसके बाद भी हो सकता है कोई एक छूट जाए कम से कम तीन से चार बार आपको क्रॉस चेक करने की जरूरत दिसका पूछे दिसका पूछे पचीस का पूछे बीं सकती यानि कि जो भी पॉसिमिलिटी बन सकती है उसका आप 70 сво क laugh निकाल सकती है वह थो वहाना सम पूंच रहा है ठीक है 42 के सम गुणनखंड कितने होंगे संक्या पूंच रहा है बस कितने होंगे पर उठाकर देखना आप किसी भी व्यापम का उसमें से एक क्वेस्चन आपको इस तरह से जरूर मिलेगा कोशिस करिए इसको बनाने कि मैं आप थोड़ा सा टाइम लीजे और बनाईए अगर देखा जातो एक तरीका यह हो सकता है 42 और 100 100 को मैं मुझे पता है 25 का 5 का स्क्वेर और 4 का स्क्वेर 42 के गर बात करूं तो 7 गुणे 6 लिख सकते हैं 6 को पता है 2 गुणे 3 गुणे 7 ऐसे लिख सकते हैं यहाँ पर अगर मैं इसकी बात करूं यह 2 का स्क्वेर होगा 2 का स्क्वेर है एक और 2 मिल गया इसको यानि कि 2 की पावर 3 त्री यहां पर है इंटू 3 और क्या है 5 का स्क्वेर है और क्या है साथ यह उसके कुल प्राइम फैक्टर इतने बनेंगे ठीक है 2 की पावर 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 5 स्क्वेर इंटू 7 आप अगर इस तरह से किसी का दिल ना माने तो आप एसे भी निकाल सकते हैं 240 के जोभी prime factor बनेंगे इसार कर आप से पूछा क्या है सभी के सभी सम फैक्टर सम की बात कर रहे हैं कि 2 को बाहर निकाल लिए यानिकि ऐसे कितने 7 है 7 को मैंने अलग किया तो कई बार ऐसा होगा 7 का 14 नहीं हो सकता है क्योंकि यहां पर आप देख रहे हैं 2 की पावर 3 है तो इसके साथ भी तो multiply होगा ठीक है इसके साथ भी तो multiply होगा इसके साथ भी तो multiply होगा यानि कि ऐसे कितने संभावित factor होगे जिनके साथ at least 1 2 होगा और अगर 1 2 है तो वो तो समसंख्या होगी तो मैंने का 2 को बाहर रखके मैं चेक कर लेता हूं तो यहां पर 2 बाहर लिया तो 2 square इंटू 3 की पावर 1 इंटू 5 की पावर 2 इंटू 7 की पावर 1 यहां पर देखा जा तो इसके पावर कितने है इनको मिसे plus 1 यानि कि 3 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 2 3 इंटू 2 3 दू 6 6 3 18 18 सवाल का उत्तर होगा यानि कि ऐसे कितने फेक्टर होंगे कहीं पर गलती हो गई क्या बिल्कुल थाडिसिक्स तो टोटल पुष्टा तभ भी कोई दिक्कत नहीं थे तो टोटल पूझे तो 2 इंटू 3 इंटू 2 4 इंटू 4 इंटू 2 2 4 इंटू 4 दू कहीं से भी आप परों यह बिल्कुल फैक्ट है कि आपका एंसर नहीं गलत होने दूँगा समझ में आया यह तरीका नोट करें और फिर आगे बढ़ते हैं ठीक है तो अब आप किसी भी संख्या के फैक्टर माली इसी क्वेश्चन में आपसे यह पूछ लेता कि ऐसे कितने फैक्टर होंगी जो चार का मल्टिपल होगी या मैंने का चार का ना पूछ के आपसे पूछ ले 20 का मल्टिपल होगा यहां पर 200 है यानि कि 20 के कुछ दिया तो मुझे पता है यहां पर बचेगर 2 यहां पर 3 यहां पर मैंने 5 दिया है तो 5 बचेगा यहां पर बचेगर 7 यानि कि इनकी पावर सभी की हो गई कितनी 1 यानि कि 2 इंटू 2 इंटू 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16 16 ऐसे फैक्टर होंगे जो 20 से पूरी तरह पर दूनी कि 72 के या आपसे मैंने 200 को ही एक्जामपल लिया था सबसे पहले मैंने 200 से ही सुरुवाद किया था या सौ से शुरुवाद किया था या आपको एक क्टेशन दे रहा हूं 72 के सभी फैक्टर सभी फैक्टर्स का सम यानि की योग घ्याद करें 72 के सभी factors का sum ग्याद करें यानि कि सभी जितने भी उसके factor हैं उन सभी का योग ग्याद करना है अब तो हालत थोड़ा सा और खराब होगी आपको ऐसा लग रहा होगा कि सभी factor निकाल कर उनको total किया जाएगा जैसे कि मैंने 200 की बात किया था तो 1,2,4,5,8,10 10 के बाद और क्या लिखा था 20,40 के बाद 40,40 के बाद 50,100,200 यही था अब आपसे यह पूछ रहा है कि दोसों के सभी factor का total तो इसका मतलब है कि आपको सभी को जोड़ना चाहिए मैंने का अगर 12 है तो आप एक बाद जोड़ भी सकते हैं जिनका 48,48 आ रहा था उनका क्या करेंगे जिनका 48 फेक्टर है जिनमें कोई किसी के 36 फेक्टर है तो क्या 36 संख्याओं का आप total लिखते बैठेंगे पहले तो 36 निकालेंगे फिर उनको जोड़ेंगे ऐसा नहीं किया जाएगा करना क्या है सबसे पहला काम आपको 200 के factor आपने निकालें ठीक है कि 2 इंटू स्वारी 2 इंटू हैंडड हैंडड को आपने लिखा 5 स्क्वाइर इंटू 2 स्क्वाइर और यह आपका यहीं की factor क्या बना था तू की पावर 3 इंटू 5 स्क्वाइर पच्चे सथे 200 यह कितना लिखा है 8 इंटू 25 यही तो लिखा है अब आपको अगर उनका सम निकालना है तो आपको इस तरह से करना होगा तू की पावर 0 प्लस 2 की पावर 1 प्लस 2 की पावर 2 प्लस 2 की पावर 3 इंटू 5 की पावर 0 प्लस 5 की पावर 1 प्लस 5 की पावर 2 ठीक है देखने में डराबना जरूर लग रहा होगा लेकिन बहुत आसान है मैंने का 8 यह कितना होगा 1 प्लस 2 प्लस 4 प्लस 8 यहां पर वन प्लस 5 प्लस 25 25 और यह कितना होगा पास तीस और एक तीस और आठ चार बारा तेरा चौदा पंद्रा पंद्रा गुणे एक तीस यह सवाल का उत्तर होगा पंद्रा तिया पैतालिस चार्सों पचार्स प्लस पंद्रा एंगर अपने फैक्टर निकाल लिया ये करने के लिए तो आपने लिए लेकिन उनका टोटल के लिए तो जीरो सी स्टाइट करना हो जहां तक उसकी लाश्ट पावर हो उसको ऐसे लिखते हुए एड कर देना और फिर इसके बाद मल्टिप्लाई कर देना यह आपका एक अभी जरूर थोड़ा सा डिफिकर्ट लग रहा होगा लेकिन आपकी जो मैथड है ना कि इन सभी क तो निकाल कर ऐड कर तो 201, 350 फिर इसके बाद 40, तो 390 फिर इसके बाद 20 और 25 को जोड़ोगे फिर इसके बाद 10 को जोड़ोगे ऐसे करते हुए यह तो आपकी वेवसी वाली स्थिति होगी लेकिन यह जो मैने बताया कि 2 की power 0, 1 होता है कोई भी ऐसी संख्य है जैसे मैंने का 2160 यानि की शुरुवात में मैंने दिया 2160 2160 उसके सभी फैक्टर्स का टोटल ग्याद करें 2160 के सभी फैक्टर्स का टोटल यानि की सम ग्याद करें जैसे आपको माल यह 72 ग्याद करना है बाहतर का मतलब होता है कि 2 x 36 36 तो अभी आपने पढ़ा कि 18 x 2 18 यानि की पढ़ा आपने की 9 x 2 9 को आपने पढ़ा कि ये कितना होता है यानि की 3 key square x 2 यानि की 9 x 18 और 18 एक टु यहां पर है तो 36 और 36 x 2 किया तो कितना बन गया यानि कि 2 की पावर 3 इंटू 3 की पावर 2 यहीं तो लिखा है 72, 2 की पावर 3 इंटू 3 की पावर 2 ही तो 72 है, और अगर ऐसे लिखना है तो आप क्या दरोगे 2 की पावर 0 इंटू 2 की पावर 1 इंटू 2 की पावर 2 इंटू 2 की पावर 3, 8, 4, 2, 8, स्वरी यहां पर प्लस लगाना आट चार दो और एक अट चार बारा एक तिरह एक चोड़ा हुआ है जैती ही त्रीका करना है तो जितना भी आपका स्वारी सब्सक्राइब करना हो तो लिख लो 72 के लिख सकते हैं और चेक कर लिए कि यह मैं बता रहा हूं सही है या नहीं अगला कुश्चन लिखिए 260 के सभी तो यह तो पता है कि यह 10 होगा और यह कितना है 216 यानिकि यह 6 का क्यूब है इंटू 5 इंटू 2 लिखा है 6 के क्यूब को हम लिख सकते थे 2 की पावर 3 इंटू 3 की पावर 3 ठीक है इंटू 5 इंटू 2 यानिकि 2 की पावर 3 और इंटू 2 यानिकि 2 की पावर 4 इंटू 3 की पावर 3 इंटू 5 यहां तक आपने फैक्टर निकाल ल अगर आप यह करने के बाद फिर इसके बाद इंटू 3 की पावर 0 प्लस 3 की पावर 1 प्लस 3 की पावर 2 प्लस 3 की पावर 3 इसका भी करें और इंटू कलना है 5 तो यहाँ पर कितना होगा 8 दूने 16 8 4 2 और 1 24 24 28 31 30 और 1 31 और यहाँ पर अगर बात करूं तो दिन तरकाई 9 27 प्लस 9 प्लस 3 प्लस एक और इसके बाद जो भी है 9 26 36 37 49 41 31 गुणे 40 गुणे पांच यानि कि 31 गुणे दो सो एक ति दूनी बाद सट सो इसका एंसर होगा ठीक है तो इतना डिफिकल्ट नहीं है देखने में लिखना जरूर बड़ा पड़ता है लेकिन आप बाद सट सो एंसर लाने के लिए सभी फैक्टर लिखकर टोटल कर है उससे तो बहुत आसान है ठीक है तो यह आपके तरीके हैं नंबर सिस्टम का जो हमारा पहला टॉपिक था फैक्टर और मल्टिपल वो हमने बहुत अच्छे से समझने की कोशिस किया आप प्रॉपर इनको नोट्स बना कर लिखें और भी जो आपके क्वेस्टन है जितने क्वेस्टन आप खुद से बनाकर प्रेक्टिस कर सकते हैं उनको करिए और चेक करिए और इसके बाद हम लोग नेश्ट क्लास में एक किसी और अच्छे टॉपिक के साथ यूनिट डिजिट को लेकर और फिर मैं आपके साथ डिसकस करूँगा एक बार फिर से रिपीट करता के बाद मैं इस बात की गैरंटी देता हूं कि 85-90 परसेंट कुस्चन आप नंबर सिस्टम के बना लेंगे अगर आप बुक्स से लगे रहते हैं और सब कुछ आपको लगता है कि किताबों में ही है तो 40 परसेंट से उपर चुनोती है आपको बना कर दिखा देना ठीक है तो मिलते हैं अगली क्लास में और अगर आपको सेशन अच्छा लगे तो अपने जो भी फ्रेंड्स हैं उनको भी इंफॉर्म करनें कि वो भी है पढ़ाई थोड़ा सा इस्टार्ट कर दें